स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल the retail investor में। दोस्तों H U L Hindustan Unilever Limited वो आपको आपकी स्क्रीन में दिख रहा होगा। आप देखें तो जो एच यू एल है दोस्तों, एक प्रतिशत से भी आपको ये स्टॉक ज़्यादा की गिरावट दिखा रहा है, ठीक है। एक नया 52 वीक लो आपको ये स्टॉक लगातार दिखाई दे रहा है। जी हाँ, कंपनी ने लास्ट ट्रेडिंग सेशन में यानी कि पिछले क्वार्टर में जो फ्राइडे में, पिछले हफ्ते में जो फ्राइडे का सेशन हुआ था वहाँ पे 52 वीक लो लगाया था और आज भी कंपनी ने नया 52 वीक लो लगाया है, ठीक है। आप देखें एच यू एल को लेकर के निवेशक जो हैं वो बहुत ज़्यादा आप कह सकते हैं फ्रस्ट्रेटेड हैं और जो एक बाय ऑन डिप्स या एस I P mode के निवेशक होते हैं वो अब ये समझ रहे हैं कि भाई ये लगातार जो एस I P के लिए जो स्टॉक मिल रहा है गिरावट में, क्या ये खरीदारी करनी चाहिए भी या अभी भी स्टॉक में बहुत भयंकर किस्म की गिरावट हो सकती है, ठीक है। तो ये तमाम सवालों के जवाब आप देखिए, अगर आप पुराने व्यूअर हैं इस चैनल के तो एच यू एल को लेकर के मैं बहुत बहुत सारी वीडियोस लगातार बना रहा हूँ और एक बात मैंने साफ कही थी कि जो वीकनेस है, जो आप कह सकते हैं कमज़ोरी है, वो साफ-साफ आपको एच यू एल में देखने को मिल रही है, ठीक है। क्योंकि आपको पता होगा रूरल डिमांड हो गई, जो आप कह सकते हैं कमोडिटी इन्फ्लेशन हो गया, और अब जो एक बहुत बड़ा डर है एफ एम सी कंपनीज को, वो क्या है, इस एक वीडियो में चर्चा करने वाला हूँ। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आप इस चैनल पहली बार आए हैं, सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। आप ऐसा करते हैं चैनल की ग्रोथ होती है, बहुत मोटिवेशन मिलता है। अब देखिए, पिछले एक साल में स्टॉक ने ऊपरी स्तरों से अगर मैं आपको दिखाऊं तो देखिए ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट अगर आप आज की गिरावट देखेंगे तो 20% की गिरावट दिखाया है दोस्तों। कितने? 20% की। और ये एक कॉफ़ी कैन पोर्टफोलियो वाला स्टॉक होता है दोस्तों, मैं आपको बता दूं, ये वो स्टॉक है जिसे निवेशक आंख बंद करके खरीदते हैं कि आपका पोर्टफोलियो ना गिरे। और इसीलिए मैं हमेशा कहता हूं भैया buy on dip, S I P mode में खरीदें। जब स्टॉक इस प्रकार की गिरावट दिखा रहा हूं ना दोस्तों, ये गिरावट, तब आपको इसे धीरे धीरे एक्यूमुलेट करना है, ना कि तब जब ये इस ऊपर में चल रहा हो या फिर ऊपर इधर आया, ठीक है, ताकि आपका एवरेज हो। और एटलीस्ट साल में देखिए आपको एक बार, फिर ये एक लंबा कंसोलिडेशन फेज हुआ, फिर दो बार, एक से दो बार आपको ये जंप स्टॉक दिखाता ही है, ठीक है। इतना ही नहीं, पिछले पाँच सालों में भी स्टॉक ने कुछ बहुत ही शानदार काम नहीं किया है। आप देखेंगे पिछले पाँच सालों में आपको मात्र 26%, जी हाँ, पाँच साल में मात्र 26% का रिटर्न। एक बार इसने जो निचले स्तरों से आप देखें, ये देखिए आप 1693, वहां से जो ये स्टॉक ने जंप दिखाया था पैंसठ परसेंट का निचले स्तरों से रिटर्न, ठीक है, 2019 से सितंबर 21 तक, और फिर उसके बाद से कभी इस लेवल में आया ही नहीं। और देखिए एक्चुअल में एक और चीज़ मैं बता दूं, अगर आप जानना चाहते हैं कि वो कौन सा लेवल है जिसके बाद से एक भयंकर रैली आ सकती है, तो मैं बता दूं 2800 से लेकर के 3000, जी हाँ, जिस दिन आपका एच यू एल अट्ठाईस सौ से लेकर के तीन हज़ार के लेवल को तोड़ करके ऊपर निकल जाएगा, आप देखेंगे पाँच साल का एक बहुत बड़ा, एक आप कह सकते हैं फेज, आप कह सकते हैं कंसोलिडेशन फेज कह लीजिए या रेजिस्टेंस कह लीजिए, उसे तोड़ करके स्टॉक जाता हुआ आपको दिखाई देगा। लेकिन यह कैसे होगा अभी उसमें अभी आप कह सकते हैं एक बड़ा क्वेश्चन मार्क है। देखिए अब जो निवेशकों को डर लग रहा है या बाजार को डर लग रहा है खास करके एच एल एन स्टॉक में, वो है क्रूड ऑयल। भाई साहब क्रूड ऑयल जिस तरह से बढ़ने की बात कह रहे हैं ना कि मिडिल ईस्ट में जो प्रॉब्लम चल रही है वो एक बहुत बहुत ही बड़ा एक बड़ा प्रॉब्लम पैदा कर सकता है, खास करके इंडिया और चाइना जैसी इकोनॉमीज के लिए, ठीक है। और यही कारण है कि इतना आप कह सकते हैं बाजार प्रॉब्लम में है। और प्लस जो एक कमोडिटी की इन्फ्लेशन है वो एक बहुत बड़ा सरदर्द है। प्लस रूरल इकोनॉमी तो आपको पता ही है किस प्रकार की प्रॉब्लम कर रही है। हाँ, एक जो सिर्फ मैं कहूँगा ट्रिगर ही नहीं, बहुत बहुत बड़ा ट्रिगर मुझे ऐसा लगता है निवेशकों के सामने होगा, वो है मॉनसून। अगर मॉनसून ना दोस्तों बहुत अच्छा आता है तो वो एक बहुत ही शानदार आप कह सकते हैं मौका होगा, एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी होगी आप कह सकते हैं स्टॉक में तमाम एफ एम सी जी कंपनीज और खास करके एच एल जैसी कंपनी जिनका एक्सपोजर बहुत ज़्यादा है रूरल और अर्बन दोनों में रैली करने की, ठीक है। तो ये तो बात हो गई शॉर्टेज की। और देखिए 2190 से लेकर के 2200, ठीक है, 2200 ये जो है ना दस रुपये, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और देखिए हिंदुस्तान यूनिलीवर इसी को बचाने के चक्कर में लगा हुआ है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान से ज़रूर रखनी है। अब अगर हम आगे चलें तो आपको मैं बता दूं, आप देखें यहाँ पे एच यू एल में जो एक आ रही है दोस्तों वो क्या है, देखिए जो क्वार्टर फोर के नंबर्स हैं जो बी एस ई फाइलिंग में बता रहे हैं कि भैया बोर्ड ऑफ डायरेक्टर एच यू एल 24 अप्रैल को ये रिजल्ट देने वाला है। वो बताएगा कि भाई रिजल्ट किस प्रकार के होने वाले कंसिडर करने के, तो बोर्ड मीटिंग 24 अप्रैल को आपको एच यू एल के रिजल्ट आएंगे। इसके साथ ही साथ कंपनी फाइनल डिविडेंड भी देने वाली है। जी हाँ, कंपनी में इन्हें भी कहा है फाइलिंग दैट फाइनल डिविडेंड को लेकर भी एक डिस्कशन चलेगा निवेशकों के बीच में, ठीक है। आप कह सकते हैं कंपनी ये कह रही है कि हम एक फाइनल डिविडेंड निवेशकों को देंगे। और अगर आप देखेंगे एच यू एल का ना कंसिस्टेंट ट्रैक रिकॉर्ड रहा है कि अपने शेयर होल्डर्स को डिविडेंड के थ्रू भी पे करती है। और कंपनी ने डिक्लेयर किया दोस्तों interim dividend of rupees eighteen, ठीक है, अट्ठारह रुपए का इंटरिम डिविडेंड दिया था नवंबर 2023 में, ठीक है, with a recorded of same day. अब आप देखें additionally final dividend of rupees twenty two और एक बाईस रुपए का फाइनल डिविडेंड कंपनी ने दिया था कब, 19 जून को। तो भाई आप कह सकते हैं 22 से 23 रुपए का या एटलीस्ट 18 से 20 रुपए के बीच का तो फाइनल डिविडेंड आपको ज़रूर ज़रूर मिलेगा।
ठीक है, तो ये तमाम चीज़ों को ध्यान में रखें। और क्वार्टर फोर के जो नतीजे होने वाले हैं दोस्तों, उससे पहले अगर स्टॉक बहुत ज़्यादा गिर जाता है ना, मुझे वो स्टॉक अच्छा लगता है। क्यों? क्योंकि बहुत सारी निगेटिविटी, तमाम issue stock already price in कर चुका रहता है। और अगर अगर एच के नंबर्स बहुत ही ज़्यादा ख़राब भी आते हैं, मैं आपको बता दूं ऑलरेडी स्टॉक प्राइस इन होगा, और अगर एक नीचे रिएक्शन तुरंत आता भी है तो वो एक मैं बता दूं बाइंग की अपॉर्चुनिटी होती है और एक लॉन्ग टर्म में आपको बहुत बहुत ही शानदार रिटर्न देने के लिए ये स्टॉक्स तैयार रहते हैं। तो आप यहाँ तक जुड़े रहे दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद। जो जानकारी आपको मिली अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ये वीडियो का अंत है। जय हिंद।